गया जिसे हम सभी मोक्ष की भूमी के नाम से जानते हैं इस मोक्ष भूमी पर देश का सबसे बड़ा रवर डैम बनकर तयार हो गया है बता दे कि गया में बने इस रवर डैम का उदखाटन आज बिहार के मुख्यमंत्री नितीज कुमार करने वाले है इसके साथ ही सीम नितीज कुमार मेला महा संगम 2022 का भी उदखाटन करेंगे इस तोरान कारेक्रम में डिप्टी सीम 311 भी मौझूद होंगे इस उदखाटन समारों के सारे इंतिजाम पित्री पक्ष यानि की 9 सितंबर से ठीक एक दिन पहले 8 सितंबर को पूरे कर लिए गया है इस उदखाटन समारों में जलसन साधन विबाग के तमाम अधिकारी भी मौके पर जुटे हुए होंगे बता दे कि इस रबर डैम का नाम नितीस कुमार के द्वारा गया जी डैम रखा गया है 411 मीटर लंब और 3 मीटर उचा इस डैम का निर्मान विश्णुपद मंदिर के पास किया गया है इस डैम को बनाने में कूल 312 करोड की लागत लगी है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि फल्गू नदी में सिर्फ बारिश के मौसम में सतह पर पानी होता है बाकि दिनों में पानी सतह के नीचे होती है ऐसी मानेता है कि गया में बहने वाली फल्गू नदी को माताशीता ने श्राब दिया था पुरवजो के माननेताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि पिंडदान के बाद तर्पन के लिए इसी नदी का जलज जरूरी होता है लेकिन इस नदी में पाने सिर्फ बारिश के मौसम में आने से सिर्फ पर्यटको को ही नहीं बलकिस थानिये लोगों को भी अशुविधा होती है लोगों की इसी अशुविधा को देखते वे सरकार के द्वारा फल्गु नदी पर रबर डैम का निर्मान कड़ाया गया है इस डैम के बन जाने की वज़ा से अब नदी में साल भर सतह पर पानी रहेगा और पिंददान करने आए लोगों को किसी प्रकार का समस्या का सामना नहीं करना होगा चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आखिर ये रबर डैम होता क्या है इससे पहले हम ये जान देते हैं कि आखिर फल्गु नदी पर रबर डैम बनाने की क्यों जरूरत पड़ी बता दे कि जलसन साधन विवा के कारे पालक अभियंता अजैस सिंग का कहना है कि फल्गु नदी में आम बरसाती नदियों की अपेक छाए एक दिन में ही पानी सूख जाता है जबकि अन्य नदियों में लंबित समय तक पानी का ठहडाओ बना रहता है लेकिन इस नदी के भीतर सीपेस तेजी से और अधिक होती है वैसे डैम जो पारंपरिक होते हैं उनके भीतर पानी रोकने की तकनीक नहीं होती लेकिन रवर डैम में ये तकनीक मौजूद होती है और इस तकनीक को खास दूरी तक इस्तमाल किया जा सकता है चुकि विश्वपद के निकट केवल धार्मिक महत्व के मध्य नजर पानी चाहिए था इसलिए यहां रवर डाम का निर्मान कराया गया ताकि लोगों को तरपन करने में परिशानी ना हो बता दे कि धार्मिक नगर गया में हर वर्ष लाखों हिंदू, बौध और जैन सभी श्रद्धालूं में उनकी संख्या अधिक होती है जो अपने पित्रों को मोक्ष दिलाने का कामना के साथ पिंडदान, स्नान और तरपन के लिए गया की पवित्र भूमी पढाते हैं लेकिन विश्व प्रसेद विश्णु मंदर के निकर्ट मोक्ष दाइनी फल्गु नदी में सती जल का प्रभाव सिर्फ बारिस के दिनों में होता इसलिए देश पिदेश से आई श्रद्धालूं को काफी परिशानी होती थी लेकिन अब इस जैम के निर्मान के बार अनधार समय से एक साल पहले ही तयार कर दिया गया है आईए अब हम आपको बताते हैं कि इस जबर डैम की क्या खासियत है अभियंता अजय सिंग के द्वारा यह बताया गया है कि इस जैम का परेवरन पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं है इस जैम को बनाने के दौरान पूरी के रूप डेखा आई आई टी रूड़की के विससुग्य द्वारा स्थल निरिक्षन के बाद दिये गए परामर्ष को ध्यान में रखते वे तयार किया गया था इस डैम की शहायता से नदी के सतही और उप सतही जलप्रवाह को रोक कर पानी को डैम में जमा किया जाएगा इसके साथ ही इस रबर डैम का उपयोग डैम के सीपच को रोकने के लिए भी किया जाएगा बता दे कि इस डैम के निर्मान के दोरा फलगूर नदी के भीतर रॉक लेबल तक 1031 मीटर की लंबाई में रबर सीट पाइल किया गया है और 300 मीटर में डैफ्रॉंग वाला बनाय इस तरह से डैम को रेक्टैंगल सीप में बना कर पूरी तरह तयार कर दिया गया है वहीं अगर गर्मी के दिनों में डैम में पानी की कमी होती है तो उसे पूरा करने के लिए 5 बोर्विल किये गया है इस बोर्विल की खासियत यह है कि यह 15 से 20% पानी की कमी को गर्मी के दि के से किया गया है आपके जानकारी के लिए बता दे कि इस रवर डाम का निर्माश 6 स्पैम में तैयार किया गया है इस डाας रखी गई है यानि कि इस डाम में भर्सात के दिनों में 3 मीटर तक पाणी को जमाक किया जा सकता है वहीं अगर पानी की मात्रा इससे अधिक होती है तो वह पानी डैम के उपर से उत्तर दिशा की ओर से निकल जाएगी साथ ही किसी विसेश परिस्थिती में भी डैम से पानी छोड़ने की व्यवस्था की गई है तरसल रबर डैम एक बलून की समान होता है क्योंकि जिस तरह विसेश परिस्थिती में बलून से हवा निकाला जा सकता है ठीक उसी तरह विसेश परिस्थिती में इस डैम से पानी को भी निकाला जा सकता है आज के लिए इतना ही धन्यवाद